हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्णा सर, हरे कृष्णा सभी प्रभु जी और माता जी। मैं आज जो भी कुछ बोलूँगा वो सिर्फ और सिर्फ मेरे गुरु की कृपा से बोल पाऊँगा। मेरा नाम हितेश प्रभु जी है और आज का मेरा विषय है नाम अपराध। दस अपराध हमें जो भगवान का नाम लेते समय अवॉइड करना है। पहला अपराध ईश्वर निंदा। आप जो है डिवोटीज भक्त की भी अगर निंदा कर रहे हैं तो वो भी भगवान की निंदा करने के बराबर है। इसलिए हम लोगों को जो भी भगवान का नाम ले रहा है, महामंत्र कर रहा है, हमको उन उसकी निंदा नहीं करनी है। अगर वो नाम ले रहा है वो बहुत बड़ा काम कर रहा है। अगर भक्त भगवान को पाने के लिए काम कर रहा है तो उसकी निंदा नहीं करनी है। दूसरा अपराध है देवी देवताओं को हम इंडिविजुअल स्वतंत्र समझते हैं लॉर्ड कृष्णा से। कोई भी देवी देवता लॉर्ड कृष्णा के बिना काम ही नहीं कर सकते हैं, उन पे ही डिपेंड है। पर हम उनकी क्या करते हैं, उनको स्वतंत्र मान लेते हैं और उनको ही मानते हैं, लॉर्ड कृष्णा को भूल जाते हैं। ये दूसरा अपराध करते हैं, केवल देवी देवताओं को स्वतंत्र मानकर पूजा कर रहे हैं। और दूसरा कृष्णा का नाम, उनके गुण, उनकी लीलाएं, उनका स्वरूप, ये सब अलग है। ऐसा कुछ नहीं है, सब एक ही है। न आप नाम ले रहे हैं यानी भगवान को प्राप्त करने का तरीका है। भगवान की लीलाओं का गान कर रहे हैं वो भी तरीका है। भगवान के गुणों का गान कर रहे हैं वो भी एक तरीका है। यानी जो शक्ति है वो सब में बराबर है। अगर आप नाम ले रहे हैं तो कृष्णा की शक्ति है उसमें भी। अगर आप लॉर्ड कृष्णा की कृपा प्राप्त करता कर, करना चाहते हैं तो आप नाम लेंगे वो भी सही है, गुणगान करेंगे तो वो भी सही है। ये उनसे सेपरेट अलग नहीं है। भगवान अलग है, उनका नाम अलग है, ऐसा नहीं है। दोनों एक ही है, सब में वही शक्ति है, सेम शक्ति है।
तीसरा अपराध है गुरु को डिसओवे करना, उनकी बातों को ना मानना, जो कि आपके लिए भगवान का नाम सत्य प्रकट कर रहा, कर रहे हैं, उसकी बातों का ना मानना वो एक अपराध है। चौथा अपराध है जिसके ऊपर भगवान का नाम लिखे हुए हैं, जैसे कि गीता है, भागवतम है, जो भगवान की प्रशंसा के लिए लिखा है, उनकी हमें क्या क्रिटिसाइज टीका नहीं करनी है। जहाँ पर भगवान के नाम और उनकी महिमा लिखी हुई है, वहाँ हमको क्रिटिसाइज टीका नहीं करनी है, वो गलत है। ये ये स्क्रिप्ट बेकार है, उसमें ये नहीं लिखा, उसमें वो नहीं लिखा। दोनों ग्लोरी ग्लोरीस भगवान के लिए बेस्ट है, प्रशंसा लिखी हुई गई है, लीलाओं के बारे में लिखा गया है, उसमें हमें क्रिटिसाइज नहीं करनी है, टीका नहीं करनी है। पांचवा अपराध है कि हम जो ये सोचे कि भगवान का नाम के अंदर कोई शक्ति नहीं है, उसके अंदर डिवाइन क्वालिटी नहीं है। डिवाइन मतलब भगवान को प्राप्त करने की शक्ति नहीं है। ये जो है भगवान का नाम लेते रहते हैं, उसके क्या, उससे उससे क्या फर्क पड़ता है, ये तो इमेजिनरी है। भगवान कृष्ण का को किसने देखा है आज तक जो है, उससे कुछ नहीं होने वाला। नाम से जो है इसके अंदर डिवाइन क्वालिटी नहीं है, ऊपर बढ़ने की कोई ताकत नहीं है, उसमें ऐसा कुछ नहीं है जिससे आप भगवान को प्राप्त कर सको। ये सम सब इमेजिनरी समझना शक्ति नहीं है, ये सब समझना गलत है। भगवान में बोला गया है कि चैंटिंग करते समय आपके जो पाप है जो धीरे धीरे खत्म हो जाते हैं। पांचवा अपराध है कि हम जो ये सोचे कि भगवान का नाम के अंदर कोई शक्ति नहीं है, उसके अंदर डिवाइन क्वालिटी नहीं है। डिवाइन मतलब भगवान को प्राप्त करने की शक्ति नहीं है। ये जो है भगवान का नाम लेते रहते हैं, उससे क्या फर्क पड़ता है, ये तो इमेजिनरी है। भगवान कृष्ण को किसने देखा है, उसके कुछ, उससे कुछ नहीं होने वाला।
नाम से। इसके अंदर डिवाइन क्वालिटी नहीं है, ऊपर बढ़ने की कोई ताकत नहीं है, उसमें ऐसा कुछ नहीं है जिससे आप भगवान को प्राप्त कर सको। ये सब इमेजिनरी समझना शक्ति नहीं है, ये सब समझना गलत है। भागवतम में बोला है कि चैंटिंग करते समय आपके जो पाप है उसको धीरे धीरे खत्म हो जाते हैं। छठा अपराध है भगवान के नाम में विश्वास आ गया, उसके आधार पे हमको सिंफुल एक्टिविटी नहीं करनी है, मतलब खराब पापी एक्टिविटी नहीं करनी है। हमने आगे के अपराध में देखा कि भगवान का नाम लेते हैं तो हमारे पुराने कर्मों खत्म हो जाते हैं, तो हमें विश्वास आ जाता है, फिर हम खराब कर्म करते हैं और फिर भगवान का नाम लेके खत्म करते हैं। ये अपराध नहीं करना है। सातवां अपराध है किसी भी अविश्वासी व्यक्ति को हिदायत नहीं करना है। नाम की महिमा उसको बताना है कि नाम में इतनी शक्ति है, यह है, वह है। आप विश्वास रखो तो आप आगे बढ़ सकेंगे। लगता है वह अविश्वासी व्यक्ति कभी बढ़ ही नहीं सकता, तो उसे छोड़ देना है उसके हालात पर। आठवां अपराध है भगवान के नाम को किसी भी वैदिक कर्मकांड या नहीं मानने मानना है कि भगवान के नाम को ही उसके नाम बराबर है, उसके ऊपर वह कभी बराबर नहीं हो सकता। कर्मकांड और भगवान को एक नहीं समझना है। नौवां अपराध, जब भी बोल रहे हो वही सुन रहे हो, पूरा ध्यान भगवान पर है, चैंटिंग कर रहे हो और भगवान पर ध्यान ही नहीं है, ये एक अपराध है। बोले जा रहे हैं मुंह से हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, और दिमाग कहीं और है, अटेंटिव नहीं है, मतलब सचेत ही नहीं है, तो ये भी एक अपराध में आता है। जब तक प्योरिटी बढ़ेगी नहीं, ये ऑफेंस मतलब गुनाह जाएगा नहीं। जितने भी ऑफेंस है आप खत्म कर सकते हैं। अगर आपने ये अपराध खत्म किया, सारे ऑफेंस अपराध धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे।
क्योंकि ना ही आप भगवान के नाम की निंदा कर रहे हैं, ना ही भक्तों की निंदा कर रहे हो, ना ही किसी देवी देवताओं से जुड़ रहे हो, उनका यूज़ भी नहीं कर रहे हो। दसवां अपराध, हम प्यार भगवान के नाम से क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम उनकी ग्लोरिसम हमको पता लग गई है, भगवान का नाम पता लग गया है, बहुत बढ़िया है, बहुत पावरफुल है, इसलिए भगवान नाम से प्यार क्यों करना है कि हम हम जो बॉडी है और बॉडी के साथ जितने भी अटैचमेंट है वो हम मेंटेन कर पाए। ये कितना बड़ा अपराध हो गया। हमने भगवान नाम से प्यार तो किया, उसकी ग्लोरी भी सुन ली और प्यार करने के बाद उसका यूज़ कैसे कर रहे हैं कि हमारी बॉडी या हमारी बॉडी के जितने भी रिलेटेड रिलेशन हैं उनको मेंटेन कर पाए इस नाम के थ्रू। ये तो ये प्यार नहीं है, ऐसा प्यार डेवलप नहीं करना है भगवान के नाम के प्रति। ये गलत प्यार हो गया। भगवान के प्रति हमें क्यों प्यार आया, क्यों चैंटिंग करने से प्यार आया कि इसमें बहुत सारी शक्ति है और इसका यूज़ कहाँ कर रहे हैं, हमारी बॉडी और बॉडी बॉडी से रिलेटेड जो है उसको मेंटेन कर पाए, तो उसके नाम का आपने गलत इस्तेमाल कर लिया तो उससे प्यार करना गलत हो गया। हम भगवान नाम से प्यार करते तो सारे हमारे रिलेशन हैं वो सुधर जाए, ये गलत हो गया। अभी हम क्या कर रहे हैं, भगवान नाम में बहुत शक्ति है, इससे क्या होत होगा, मेरे घर में बढ़िया हो जाएगा, मेरे रिलेशन मेरी वाइफ के साथ, बच्चों के साथ बहुत बढ़िया हो जाएंगे। तो आपने क्या किया, उस नाम का यूज़ बॉडी से रिलेटेड जितने भी रिलेशन हैं मेंटेन करने के लिए कर रहा है वो, तो वो गलत हो गया। ये तो सबसे बड़ा अपराध है। नाइनटीन परसेंट लोग भगवान से प्यार इसी के लिए करते हैं। ज़्यादातर सभी लोग अपने घर में वही कर रहे हैं कि घर में शांति मिल जाए। ये एक अपराध है। मुझसे बोलने में कोई भी गलती हो गई तो मुझे माफ़ करना। हरे कृष्णा।